JK news today में आप सभी का स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि india में करीब उनतीस हज़ार छः सौ छियासठ किलोमीटर के लेंथ में पाँच सौ छियासठ टोल प्लाजाज हैं और जिसमें से पांच टोल प्लाजाज Jammu Kashmir में हैं। मैं आपको बता दूं कि सरकार द्वारा ये टोल प्लाजाज तब बनाए जाते हैं जब सरकार कुछ रोड्स को कनेक्ट करती है, रोड्स की कनेक्टिविटी अच्छी करती है, बेहतर करती है और कई जगह एक्सप्रेसवेज और हाईवेज बनाए जाते हैं। तो इसी दौरान हमने ये भी सुना काफ़ी खबरों में कि दिल्ली से कटरा का एक एक्सप्रेसवे जो है वो बहुत जल्द ही बन के तैयार हो जाएगा, जिससे अब दिल्ली से कटरा की जो दूरी है वो छः घंटे की हो जाएगी। और हम ये मान सकते हैं कि इस एक्सप्रेसवे में भी कुछ टोल प्लाजाज लगने की गुंजाइश है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो टोल प्लाजाज जब लगते हैं तो सरकार हमसे इसका एक टोल टैक्स लेती है। अच्छे एक्सप्रेसवेज और अच्छे हाईवेज और ट्रांसपोर्टेशन की तेज़ी जैसी सहूलियत के लिए ही सरकार जो है टोल प्लाजाज बनाती है। और मैं आपको बता दूं कि टू व्हीलर के अलावा बाकी सब गाड़ियों पे टोल टैक्स लगता है। National highway authority of India यानी कि एनएचएआई ये सारे के सारे टोल टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर कलेक्ट करता है। और टोल प्लाजाज की जितनी भी गाइडलाइंस जो इशू होती हैं पूरी देश में वो एनएचएआई की तरफ से ही होती हैं। तो आपको पता है कि इन गाइडलाइंस के हिसाब से क्या-क्या चीज़ें टोल प्लाजाज में होनी चाहिए, आइए जानते हैं। टोल टैक्स का भुगतान करने के दो तरीके हैं, या तो वो कैश पेमेंट से होगी या वो फास्टैग से होगी। और फरवरी 2021 से सरकार ने फास्टैग मैंडेटरी कर दिया, जिसके कारण अगर आप बिना फास्टैग के अगर अपनी वाहन लेके जाते हैं, अपनी गाड़ियां लेके जाते हैं, तो आपको डबल टैक्स पे करना पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका फास्टैग है इसकी जो वैलिडिटी है वो सिर्फ और सिर्फ पाँच साल है। तो अगर पाँच साल आपके फास्टैग को होने वाले हैं या कभी भी हो जाए तो ये ध्यान ज़रूर रखिए कि आपको अपना फास्टैग रिन्यू करवाना है, क्योंकि फास्टैग जो है सरकार ने मैंडेटरी कर दिया है। तो अगर आप कभी भी टोल प्लाजाज में जाते हैं तो आपको पीक आवर्स में भी जब बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है तो भी 10 सेकंड से ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप टोल प्लाजाज में 10 सेकंड से ज़्यादा वेट कर रहे हैं तो आप बिना टोल दिए आप अपनी गाड़ी लेके जा सकते हैं। और सारे के सारे टोल प्लाजाज में एक चीज़ और मैंडेटरी है कि 100 मीटर के डिस्टेंस में टोल से लेकर और आगे तक 100 मीटर के डिस्टेंस में एक येलो लाइन खींची जाती है और उसी येलो लाइन के अंदर अंदर सारी व्हीकल्स होनी चाहिए। अगर व्हीकल्स जो है येलो लाइन से बाहर जा रही हैं तो टोल प्लाजा को उस टाइम उस टाइम पे उस समय टोल खोलना पड़ेगा और सारी व्हीकल्स को जाने देना पड़ेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि 100 मीटर से ज़्यादा लंबी कतार नहीं लग सकती है टोल प्लाजाज पे। इसके अलावा टोल प्लाजाज के आसपास कुछ बेसिक फैसिलिटीज़ हैं जो एनएचएआई द्वारा उपलब्ध करवाई जाती हैं, जैसे कि एम्बुलेंस होना टोल प्लाजाज के पास या टोल प्लाजा रोड पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि कोई भी ऐसी कोई मिसहैपनिंग हो जाए तो उसे जल्द से जल्द एम्बुलेंस दी जाए और उसे हॉस्पिटल पहुंचाया जाए। अगर आपकी गाड़ी कभी ख़राब हो जाए तो उसके लिए एनएचएआई ये इंश्योर करती है कि रिकवरी वैन्स वहाँ हों, ताकि आपकी गाड़ी को जल्द से जल्द मैकेनिक की शॉप पे ले जाया जा सके।
और तो और पब्लिक टॉयलेट्स होना बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है, ताकि कभी भी इस तरह की कोई इमरजेंसी हो तो वो साफ़ सुथरे पब्लिक टॉयलेट्स यूज़ किए जा सके। हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप जब भी इस तरह की कोई भी टोल रोड का इस्तेमाल करते हैं तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं या नहीं, या ये सारी गाइडलाइंस को फॉलो किया जाता है या नहीं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए JK news today.